नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। देखिए, हाल ही में सरकार ने एक बड़ा चेंज किया है। यहाँ पर जो flag code था उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं और एक नया flag code जो है हमें मिल चुका है। यहाँ पर आप न्यूज़ भी देख सकते हैं, central amend flag code to allow people to display tricolour 24/7। मतलब यहाँ पर जो तिरंगा है, अब जब से ये flag code नया हमारे सामने आया है तब से अब तिरंगा जो है 24 घंटे फहराया जा सकता है। पहले flag code क्या था, अब इसमें क्या चेंज हुआ है, फ्लैग से संबंधित क्या-क्या नियम है और साथ ही जो घर घर जो तिरंगा ये जो अभियान चलाया जा रहा है इसके बारे में बहुत कुछ, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा, इसे प्रेजेंट करता हूं मैं। मेरा नाम है Sourabh Swami. उससे पहले आपको ये चीज़ जरूर ध्यान रखनी है, जो यूपीएससी सीएससी का 2.0 जो बैच है, कंप्लीट फाउंडेशन बैच, ये लाइव हो चुका है। आप यहाँ पर टॉप फैकल्टीज के साथ पढ़ेंगे, one to one perfect mentorship with the IAS officers, और भी कई ऑफिसर्स आपके सामने रहेंगे। रिकॉर्डेड वीडियोस हैं, लाइव क्लासेस हैं, ई नोट्स, डाउट सेशन, सब कुछ यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाएगा। आप इसको लिमिटेड सीट है वैसे भी देखिए, तो इसको आप एनरोल जरूर कीजिए। और इसमें जो जब आप एनरोल करें उस समय जो कोड है आपको यूज़ करना है Y572, आपको डायरेक्ट डिस्काउंट जो है अवेल हो जाएगा और काफ़ी शानदार प्राइस के अंदर, बहुत ही कम प्राइस में आपको इतनी सब कुछ चीज़ें फॉर द यूपीएससी 23-24 प्री प्लस मेंस, जिसमें सी सेट के लिए भी स्पेशल बैच फ्री अवेलेबल है, वो सब कुछ आपको मिल जाएगा इस कंप्लीट लाइव फाउंडेशन बैच 2.0 के लिए। तो आप यहाँ पर इसको एनरोल करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि देखिए ये वन स्टॉप सिलेक्शन सॉल्यूशन है for the UPSC civil services examination. देखिए प्रेजेंट टाइम पे एक चीज़ जो आपको जाननी है वो सबसे पहले ये जाननी है कि ये जो तिरंगे का वर्तमान स्वरूप जो हमें दिखता है ये 22 जुलाई 1947 को भारतीय संविधान सभा की बैठक के दौरान अपनाया गया था। तब से इस ध्वज का एक ही डिजाइन है और इस ध्वज को 26 जनवरी 1950 से लागू कर दिया गया था। एक तरीके से राष्ट्रीय ध्वज के रूप में इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। इसके साथ साथ देखिए इस बार आज़ादी के 75 साल जो है वो पूरे होने के मौके पर सरकार जो है वो हर घर जो तिरंगा अभियान है वो शुरू कर रही है, क्योंकि इस बार आज़ादी का जो जश्न है वो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है। इसे देखते हुए सरकार ने भारतीय ध्वज संहिता एक तरीके से जो flag code of india है उसमें चेंज किया है। अब इस बदलाव के बाद में देखिए हुआ क्या है कि अब दिन हो या रात, हर समय जो तिरंगा फहराने की इजाज़त है वो मिल चुकी है। उसी के साथ साथ एक बड़ा जो चेंज है वो ये भी हुआ है कि पॉलिएस्टर और मशीन से बना हुआ जो फ्लैग है, जो राष्ट्रीय ध्वज है, वो भी फहराया जा सकता है। तो ये मेजर चेंज हमें देखने को मिला है। और वैसे भी देखिए, इस बार आज़ादी का जश्न वास्तव में काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है। आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य पर इस बार घर घर तिरंगा अभियान जो है वो केंद्र सरकार चला रही है। इसके तहत आप ये समझ सकते हैं कि 20 करोड़ से अधिक घरों में जन भागीदारी से, सबके सहयोग से, सबके हर्षोल्लास से जो तिरंगा है वो हर घर पे फहराया जाएगा। 13 से 15 अगस्त तक ये जो अभियान है ये चलाया जा रहा है और ये बहुत बड़ा अभियान आप मान सकते हैं। 20 करोड़ से अधिक लोग जो है घरों पर तिरंगा जो है अपने फहराएंगे। हम और आप भी इसमें पूरी सहयोग कर सकते हैं। अब देखिए, इसमें सरकारी और निजी प्रतिष्ठान भी शामिल हैं और इस अभियान को लेकर प्रशासन जोरों शोरों से तैयारी कर रहा है, केंद्र हो या फिर राज्य सरकार हो। इसके लिए नोडल अधिकारी जो है वो तक नियुक्त किए गए हैं और इसके लिए केंद्र सरकार ने 3 तरह के झंडे के उत्पादन की व्यवस्था भी की है। ये डाकघरों में उपलब्ध होंगे और लोग जो है वो तिरंगे को ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। और 3 टाइप्स ऑफ फ्लैग्स हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे, अलग-अलग तरीके के फ्लैग। सिंपल वही है हमारा राष्ट्रीय ध्वज, लेकिन इसमें डिजाइन अलग-अलग हैं। तो इनमें से आप किसी को भी अपने घर पर फहरा सकते हैं 13 से लेकर 15 अगस्त के बीच में, क्योंकि आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में इस बार की जो इंडिपेंडेंस डे है वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने जा रहा है और इसमें हमारा सहयोग भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, एक सवाल आपके मन में होगा कि ये जो flag code बनाया गया था ये कब बनाया गया था? तो देखिए, flag code 2002 जो है भारत सरकार द्वारा तैयार किया गया था। इससे पहले भी दोस्तों देखिए नियम तो थे, लेकिन पर्टिकुलर फ्लैग के लिए, राष्ट्रीय ध्वज के लिए कोई कोड जो है वो नहीं बनाया गया था। लेकिन 2002 में ये कोड हमारे सामने आया और ये जो है वो राष्ट्रीय ध्वज के उपयोग, उसके प्रदर्शन, उसको फहराने से संबंधित जो दिशा निर्देश हैं वो हमें देता है, जो गाइडलाइन है वो हमें देता है। इसे 26 जनवरी 2002 को लागू किया गया था। तो जो ओल्ड flag code है, मतलब जो flag code है ऑफ जो इंडिया है, ये 26 जनवरी 2002 को हमारे सामने आया था। इसमें कुछ कुछ समय पे कुछ कुछ चेंजेस जो है वो किए गए हैं, लेकिन अब इस बार काफ़ी मेजर चेंज आप मान सकते हैं, क्योंकि अब 24/7 हम 24 घंटे 7 दिन तक जो राष्ट्रीय ध्वज है वो फहरा सकते हैं। और वैसे भी देखिए, रा-, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का ये जो प्रदर्शन, उसका फहराने का तरीका, ये national flag code 2002 और एक तरीके से राष्ट्रीय गौरव के अपमान की रोकथाम अधिनियम 1971 के तहत आता है। मतलब एक तरीके से prevention of insult of national pride act जो है वो भी इसमें पूरा काम करता है। और भारत की ध्वज संहिता जो indian flag code है उसको 20 जुलाई 2022 के एक आदेश के माध्यम से संशोधित किया गया है। अब इसके बाद में भारतीय की जो भारतीय जो ध्वज संहिता है, संहिता है जो national flag code है, 2002 उसके भाग दो के पैराग्राफ 2.2 के खंड 11 को। काफ़ी बड़ा एक लाइन आप मान सकते हैं, लेकिन 2002 के भाग सेकंड के पैराग्राफ 2.2 का जो ब्लॉक 11 है उसको अब चेंज कर दिया गया है। यहाँ पर अब जहाँ झंडा प्रदर्शित किया जाता है उसके रूप में पढ़ा जाएगा कुछ अलग। मतलब क्या पढ़ा जाएगा कि अब दिन और रात दोनों टाइम जो national flag है वो फहराया जा सकता है। खुले में या किसी नागरिक के निवास पर प्रदर्शित किया जा सकता है, इसे दिन में या रात में फहराया जा सकता है। और पहले देखिए जो नियम था वो ये था कि सूर्योदय से सूर्यास्त तक ही तिरंगा फहराने की जो अनुमति है वो थी, घर हो चाहे सरकारी भवन हो या फिर निजी प्रतिष्ठान हो। अब इस तरह ध्वज संहिता के एक अन्य प्रावधान में ये भी कहने की बात जो है वो संशोधन में आई है कि राष्ट्रीय ध्वज जो है हाथ से काता हुआ या फिर हाथ से बुना हुआ या फिर मशीन से बना हुआ होगा। पहले देखिए ऐसा था कि पॉलिस्टर के जो तिरंगे हैं उनको फहराने की अनुमति नहीं थी। अब यहाँ पर कपास, पॉलिस्टर, ऊन, रेशम, खादी सबसे बना हुआ जो तिरंगा है वो फहराया जा सकता है, चाहे मशीन से बना हुआ हो चाहे पॉलिस्टर से बना हुआ हो। सभी के राष्ट्रीय ध्वज की जो अनुमति है वो अब मिल चुकी है, क्योंकि जो बड़े लेवल पे कैंपेन चलाया जा रहा है हर घर तिरंगा, उसके लिए ये शायद अमेजमेंट जो है काफ़ी बड़े लेवल पे किया गया है। लेकिन कुछ नियम आप ज़रूर जान सकते हैं ध्वज को फहराने के। ये नियम जो है बेसिक नियम है जो हर बार हमें पढ़ने को मिलते हैं। सात नियम यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। देखिए पहला नियम ये है कि ध्वज का उपयोग जो है वो एक तरीके से कॉमर्शियल पर्पस के रूप में नहीं होना चाहिए। दूसरा नियम यह है कि किसी व्यक्ति या वस्तु को सलामी देने के लिए झंडा जो है, जो फ्लैग है, वो नहीं उतारा जाएगा। तीसरा नियम जो है वो इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि ध्वज का उपयोग वर्दी या पोशाक के रूप में नहीं किया जाएगा। झंडे को रुमाल, तकिए या फिर किसी अन्य पोशाक पर छापा नहीं जा सकता। और चौथा नियम जो है वो ये है कि ध्वज का प्रयोग किसी भी भवन को ढकने के लिए नहीं किया जाएगा। अगला नियम जो है वो ये है कि झंडे पर कोई भी विज्ञापन, कोई भी अधिसूचना, कोई भी रिकॉर्ड, ये सब नहीं लिखे होने चाहिए। ये flag code के खिलाफ है। उसके साथ साथ छठवां जो नियम है वो ये है कि ध्वज का उपयोग वाहन, ट्रेन, नाव, विमान आदि की छत को ढकने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। और सातवां जो नियम है वो ये है, कोई भी अन्य ध्वज भारतीय ध्वज के सामने ऊंचाई या ऊपर नहीं फहराना जाना चाहिए। ये सात नियम जो है बेसिक नियम माने जाते हैं फ्लैग को फहराने के, ध्वज को फहराने के। वैसे भी देखिए ध्वज जो है, राष्ट्रीय ध्वज, वो हमारी नेशनल प्राइड है, तो इसका सम्मान करना हमारा कर्तव्य भी है, हमारा उद्देश्य भी है, हमारा फ़र्ज भी है। इसलिए इन सब चीज़ों को देखते हुए 75 साल भी हम इस बार पूरे कर रहे हैं इंडिपेंडेंस के। इसी वजह से ये जो हर घर तिरंगा है इसकी तैयारियां जोरों शोरों से हमें देखने को मिल रही है। 13 से 15 अगस्त तक ये जो कैंपेन है ये केंद्र सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है। हम भी इसमें जितना सहयोग दें उतना ही कम है।
साथ ही यदि आप अड्डा 247 की जो एप्लीकेशन है या वेबसाइट है वहाँ से कोर्स जो है एनरोल करना चाहते हैं तो आप जो है इस मेथड से कोर्स जो है परचेज कर सकते हैं। ये सेम मेथड जो है आप एप्लीकेशन में भी एप्लीकेबल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अड्डा 247 का एप्लीकेशन खोलना है या फिर वेबसाइट खोलनी है जिसमें ऑल कोर्सेज का जो ऑप्शन है आपके सामने आएगा। फिर चाहे आप किसी की भी तैयारी करना चाहते हो, स्पेसिफिकली यदि हम एग्जांपल के लिए बात करें यूपीएससी की आप तैयारी करना चाहते हैं तो यूपीएससी वाले सेक्शन पे आप जब क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपके सामने इस तरीके से यूपीएससी, ईएसआईएस, महापैक, एएलसी, ईएफपीओ, स्टेट पीसीएस ऐसे जो कोर्सेज हैं वो आ जाएंगे। जिसमें यदि हम यूपीएससी महापैक की बात करें तो तीन महापैक अवेलेबल है प्रेजेंट टाइम पे जिनको आप एनरोल कर सकते हैं। चाहे फिर आप कॉलेज स्टूडेंट हो या फिर आप बिगिनर हो, आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो इन महापैक को आप एनरोल कर सकते हैं। और कंप्लीट लाइफ फाउंडेशन बैच जो है वो भी शुरू हो चुका है। तो इस तरीके से देखिए टेस्ट सीरीज, ई बुक सब कुछ अवेलेबल है अड्डा 247 एप्लीकेशन पे या फिर वेबसाइट के ऊपर। तो मान लीजिए आपको ये जो कोर्स है, ये जो यूपीएससी सीएससी का प्रीमियम महापैक है, ये एनरोल करना है, इसको आपको परचेज करना है तो आप यहाँ पर प्राइस देख सकते हैं। और प्रेजेंट टाइम पे मानसून कार्निवल फेस्टिवल भी चल रहा है जिसमें आप जब रेन जो कूपन कोड है वो यूज़ करेंगे तो आपको 75% का ऑफ मिलेगा। लेकिन रुकिए, आपको ऐसा नहीं करना है। आपको जो करना है वो ये करना है कि जब आप इसको परचेज करेंगे तो यहाँ पर जो एंटर कूपन कोड है इसके ऑप्शन में जाने के बाद में यहाँ पर रेन और एम एन फिफ्टीन जो कूपन कोड है वो तो ऑलरेडी अप्लाइड हो चुके हैं, लेकिन जब आप इसमें वाई फाइव सेवन टू जो कोड है उसे एप्लीकेबल करेंगे तो आपके सामने जो प्राइस आएगी नहीं, वो आएगी 18,859 रुपये। तो आपको डायरेक्ट 77% का जो डिस्काउंट है वो मिल जाएगा। तो 2% डिस्काउंट आपको और मिलेगा यदि आप वाई फाइव सेवन टू जो कोड है उसे यूज़ करते हैं तो। तो इसी तरीके से आप किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, चाहे बैंक हो, एसएससी हो, यूपीएससी हो, स्टेट पीसीएस हो, यहाँ पर बहुत से कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप जिसको भी एनरोल करना चाहते हैं आप ये जो वाई फाइव सेवन टू जो कोड है उसे यूज़ कर सकते हैं और 77% का डायरेक्ट डिस्काउंट जो है आप पा सकते हैं। और साथ ही अड्डा 247 का जो एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड करना बिल्कुल भी ना भूलें। और कंप्लीट फाउंडेशन बैच जो है वो भी आपको महापैक में ज़रूर मिलेगा, तो आप इसको भी एनरोल कर सकते हैं। इसकी क्लासेस 29 जून से शुरू हो चुकी है। और सब्सक्राइब कीजिए UPSC adda247 चैनल को, लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।